पार्टी का जो कैंडिडेट होगा वो एक कमल का फूल होगा। कमल का फूल का चिन्ह दे के भेजे, वो पार्टी का प्रत्याशी होगा। 2024 के लोकसभा चुनाव में माननीय मोदी जी को तीसरी बार यशस्वी प्रधानमंत्री के रूप में बनाकर और वो देश के जनसेवक हैं और देश की सेवा करेंगे और आम आदमी का पूरा ध्यान रखेंगे। भ्रष्ट कांग्रेस सरकार को हटाना है और राजस्थान में परिवर्तन लाना है और भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनाना है।
राजस्थान में चुनावी सरगर्मियाँ अब तेज़ हो चली हैं। आपको बता दें कि कल ही केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह और राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा का दौरा हुआ था। कई लोगों से वो यहाँ पर मिलकर गए हैं और साफ तौर पर अब ये संदेश एक तमाम कार्यकर्ताओं में, BJP के तमाम पदाधिकारियों में दिया है कि अनुशासन में सबको रहना होगा। और सबसे बड़ी बात यहाँ पर देखने वाली ये है कि जितने भी लोग इस समय टिकट की दावेदारी पेश कर रहे हैं, उनने सब ने अपनी अपनी फाइलें केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह और राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा जो कि दी है। हमारे साथ में टोंक निवाई से टिकट की दावेदारी कर रहे bhusan salodiya जी हमारे साथ में हैं। सर, कल गृह मंत्री और राष्ट्रीय अध्यक्ष जी आए थे, तो क्या कुछ आपकी उन, उनसे बातचीत हुई, क्या क्या निकला उससे?
जी हाँ, माननीय गृह मंत्री जी ने ये साफ शब्दों में कहा है कि हमारा पार्टी का जो कैंडिडेट होगा वो एक कमल का फूल होगा। कैंडिडेट ही कमल का फूल होगा और पार्टी जिसको भी कमल का फूल का चिन्ह दे के भेजे वो पार्टी का प्रत्याशी होगा। और फील्ड में प्रचार प्रसार माननीय प्रधानमंत्री जी मोदी जी के नाम से, वह कमल के फूल के चिन्ह ही हमारा कैंडिडेट है और उसी पर चुनाव के अंदर मोहर लगानी है और भारतीय जनता पार्टी को राजस्थान में कामयाब बनाना है 2023 में। और 2024 के लोकसभा चुनाव में माननीय मोदी जी को तीसरी बार यशस्वी प्रधानमंत्री के रूप में बनाकर और वो देश के जनसेवक हैं और देश की सेवा करेंगे और आम आदमी का पूरा ध्यान रखेंगे। और जो उनकी योजनाएं हैं, माननीय मोदी जी की योजनाएं, किसान अन्न योजना, उसके तहत 80 करोड़ गरीब लोगों को गरीब कल्याण अन्न योजना से लाभान्वित किया गया है। इसके साथ साथ ही जो उज्ज्वला योजना के जो गैस कनेक्शन हैं वो लगभग साढ़े दस करोड़ महिलाओं को उज्ज्वला के गैस निःशुल्क गैस कनेक्शन दिए गए हैं और वो उससे हमारी माताओं और बहनों को बहुत और गरीब परिवार के लोगों को खास तर खास तौर से एससी की महिलाएं, एसटी की महिलाएं और स्वर्ण जाति की गरीब महिलाओं को इस निःशुल्क उज्ज्वला योजना का, जिसमें सिलेंडर, रेगुलेटर, गैस का चूल्हा, रबर ट्यूब और डायरी दी गई है, वो और उनको सम्मान दिया गया है।
अभी जो पूरे राजस्थान भर में जो परिवर्तन यात्राएं निकली थी, आपके क्षेत्र से भी निकली, क्या कुछ रेस्पॉन्स मिला उन परिवर्तन यात्रा को?
परिवर्तन यात्रा में हमारे, मैं निवाई पीपलू विधानसभा क्षेत्र का हूं और डॉक्टर bhusan salodiya मेरा नाम है, निवाई प्रॉपर का रहने वाला हूं। परिवर्तन यात्रा के दौरान पूरी जनता ने, आम लोगों ने, किसान ने, गरीब लोगों ने और भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं ने और कर्मचारी वर्ग ने, सबने ये मानस बना लिया है कि इस भ्रष्ट कांग्रेस सरकार को हटाना है और राजस्थान में परिवर्तन लाना है और भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनाना है।
आपके क्षेत्र में जो भी लोकल विधायक हैं जो कांग्रेस के, तो क्या कुछ आपको लगता है कि उन विधायक ने जनता का कौन सा ऐसा काम है जो नहीं किया, और अगर आपको टिकट मिलता है, आप आते हैं, तो वो कौन से ऐसे काम होंगे जो आप करेंगे?
हमारे मान विधायक निवाई से, उनके द्वारा, अभी कांग्रेस के विधायक हैं, उनके द्वारा गांव-गांव में ऐसी सड़कें हैं जो सड़कों पे इतने गड्ढे हो रहे हैं, वो बैड़ से लेकर जामडोली और जामडोली से के लेकर निवाई तक और भी कई सड़कें इतने गड्ढे हो रहे हैं। क्यों कि दतवास वाली सड़क, आपकी इधर जामडोली की सड़क, आपकी ललवाड़ी की सड़क, आपकी प्यावड़ी की सड़क, आपकी रानोली कठमाना की सड़क, आपकी काशीपुरा की सड़क, करेड़ा, कुरेड़ा, कुरेड़ी, पांसरोटिया, गहलोत, इन सब की सड़कें इस तरह से जर्जर हो रही है कि आम आदमी को बहुत परेशानी हो रही है। इस तरह से आज की तारीख में इस तरह की सड़कें हैं कि कई महिलाओं की, गर्भवती माताओं और बहनों की डिलीवरी उन एम्बुलेंस के एम्बुलेंस में ही हो गई है। अस्पताल पहुंचने से पहले पहले माता और बहनें गर्भवती थी और उन्होंने बेटी बेटे को जन्म रास्ते में दे दिया है। ये सड़कें इस तरह की है इस सरकार की। और दूसरा पानी की समस्या है, निवाई के अंदर पूरा पानी नहीं आ रहा है। बीसलपुर जो परियोजना है वो टोंक जिले की परियोजना है, उसके बावजूद भी बीसलपुर का पानी निवाई के पूर्ण लोगों को नहीं मिल पा रहा है। इसके अलावा जितने भी चिकित्सा संस्थान हैं, चिकित्सा संस्थान हैं, उनमें टोंक जिले के, चाहे वो जिला अस्पताल हो, सादत हॉस्पिटल हो, चाहे पीएचसी हो, सीएचसी हो, सब सेंटर हो, वहाँ चिकित्सा अधिकारी, nursing staff, paramedical staff, ward boys, ward ladies, special डॉक्टरों की कमी है, वो पूर्ण नहीं हो पा रही है।
ये थे हमारे साथ bhusan salodiya जी, इनका साफ तौर पर कहना है कि कांग्रेस के जो वहाँ पर जो विधायक हैं उन्होंने जनता के जो काम, जो जनता से उन्होंने वायदे किए थे वो वायदे पूरे नहीं हुए, भले ही वो सड़क की स्थिति हो, महिलाओं की स्थिति हो या फिर वहाँ पे C H C P H C की स्थिति हो, हर जगह कांग्रेस ने जनता के साथ में धोखा किया। और bhusan salodiya जी का साफ तौर पर कहना है कि अगर वहाँ पर BJP की सरकार बनती है, उन्हें टिकट दिया जाता है, तो वो हर उस समस्या को जिससे जनता इस समय परेशान है उसे दूर करेंगे और BJP के निशान पर जिता कर लाएंगे वहाँ पर BJP को। और जिस प्रकार से इन्होंने कल जो केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह और राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा का भी दौरा हुआ था, उससे पहले प्रधानमंत्री narendramodi का दौरा हुआ था, तो उन्होंने, इन्होंने भी इसी बात को दोहराया है कि पार्टी जिसको तय करेगी उसको टिकट मिलेगा और हम सब उसके साथ में रहेंगे और BJP को एक बार फिर से टोंक और निवाई से इस, न सिर्फ विधानसभा चुनाव में बल्कि लोकसभा चुनाव में भी भारी बहुमत से जिता कर लाएंगे। सहयोगी कैमरामैन कुलदीप के साथ उमंग माथुर, Navtej TV, जयपुर।
देश और दुनिया की हर बड़ी खबर के लिए सब्सक्राइब करें Navtej TV और पल पल के अपडेट्स के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूलें।
क्योंकि आपकी खबरों का भरोसेमंद साथी है Navtej TV.